आप सभी को मेरा नमस्ते मैंने आज अपने विद्याले के बच्चों के लिए एक हिंदी का टेलम बनाया है जो कि मैं आपके साथ सेयर करना चाहती हूँ यह टेलम है मैंने इसको एक फिस का आकार दिया है और मैंने पहले फिस को एक ब्लैक चार्ड पेपर पर ड्रा किया और ड्रा करने के बाद मैंने इसको काट लिया उसके बाद एक कार्ड बोर्ड पे मैंने इसको चिपकाया है चिपकाने के बाद मैंने यह लाल पेपर से इसका मूँ बनाया और सफेद पेपर से इसकी आखें बनाई हैं, और पीला पेपर काट करके यहां मैंने लिखा समानार्थी सब्द और अपना नाम और अपने विद्ध्याले का नाम, फिर मैंने ये कुछ कलरफुल पेपर लिए हैं और जिसको मैंने सर्कल के आकार में काटा है, गोल गोल, और इसको काटने के बाद मैंने इस पर समानार्थी सब्द लिखा है, जैसे इधर बगीचा, अब देख सकते हैं, बगीचा और इधर उपवन, संध्या, साम, सूर्य, सूरज, भूमी, धर्ती, पहाड, परवद, ऐसे ही बिभीन प्रकार के समानार्थी सब्द मैंने इस पर लिख और मैं इसको अपने बिद्याले की वाल पर चिपका दूँगी, और उचाई पर नहीं चिपकाना इसको, क्योंकि अगर उचाई पर होगा, तो बच्चों की पहुंच से दूर हो जाएगा, तो इसको हम दिवाल पर थोड़ा नीचे ही चिपकाएंगे, जिससे बच्चे इस आसानी से पढ़ सकें और देख सकें, तो आपको ए मेरा टी अलम अच्छा लगा हो, तो आप भी अपने विद्याले में इसे अवसे ट्राई करें, धन्यवाद,